Class 12 chapter number 7 adjoint and inverse of a matrix RD Sharma exercise 7.1 का क्वेश्चन नंबर 38 है। Find the adjoint of the matrix A and hence show that ये चीज़, ठीक है। तो हमको क्या करना है कि इसका, इस ए मैट्रिक्स का एडजॉइंट निकालना है और दूसरा हमको ये चीज़ दिखाना है, ठीक है। तो हम पहले एडजॉइंट निकालेंगे, उसके बाद दिखा देंगे। तो अब जो ए है ना उसको एक बार लिख लो। ए है minus one two two minus two one minus two minus two minus two one, ठीक है। ये है A. Next adjoint of A. हम एडजॉइंट ऑफ ए कैसे निकालते हैं, तो आपको क्या करना है, इस ये पूरा मैट्रिक्स के ऊपर ट्रांसपोज लगाना है, ठीक है। एडजॉइंट ऑफ ए क्या करना है, एक मैट्रिक्स लिखना है, उसके ऊपर ट्रांसपोज लिखाना है, लगाना है। और आप क्या करो, फिर आप यहाँ से आप देखो आपको स्टार्टिंग प्लस से करना है, ठीक है। प्लस से और फिर अल्टरनेटिव जाना है, plus minus plus plus minus plus minus plus minus plus, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है कि माइनर निकाल कर यहाँ लिखना है। इसके कर, इसका इसका माइनर निकालो आप यहाँ लिखो, इसका माइनर निकालो यहाँ लिखो, इसका माइनर निकालो यहाँ लिखो, इसी तरह से आप लिखो, उसका ट्रांसपोज करो, एडजॉइंट ऑफ ए आ जाएगा, ठीक है। तो एडजॉइंट निकल गया, उसके बाद हमको वो चीज़ दिखाना है, हम दिखा देंगे। लेकिन भैया हमने ऐसा क्यों करा, हम आपको ये भी तो सोचना चाहिए कि हमने एक डब्बा बनाया, उसका ट्रांसपोज लगाया और कुछ ऐसा कर लिया और फिर माइनर निकाल निकाल के लिख रहे हैं, ऐसा हमने क्यों करा? तो आप देखो ऐसा हमने इसलिए करा क्योंकि आपने डेफिनेशन पढ़ा होगा, एडजॉइंट ऑफ ए की डेफिनेशन क्या बोलती है। एडजॉइंट ऑफ ए की डेफिनेशन बोलती है आप ए, ए जो मैट्रिक्स है इस मैट्रिक्स के सारे एलिमेंट के कॉरस्पॉन्डिंग कोफैक्टर निकालो, इस मैट्रिक्स के कर, ए के कॉरस्पॉन्डिंग मतलब इसके जो भी एलिमेंट है उन सारे एलिमेंट्स के कॉरस्पॉन्डिंग कोफैक्टर निकालो, that is C I J. Cofactor को हम क्या डिनोट करते हैं, सी से डिनोट करते हैं, उसमें आई जे लगा दिया तो हमने हर एलिमेंट के लिए कोफैक्टर को डिनोट कर दिया। अच्छा निकाला, उसके बाद उसका ट्रांसपोज कर दो, यही होता है एडजॉइंट ऑफ ए। आप फिर से सुनो, एडजॉइंट ऑफ ए कुछ और नहीं होता है बल्कि क्या होता है, कि आप ए वो मैट्रिक्स है, उस मैट्रिक्स के करस्पॉन्डिंग सारे एलिमेंट के लिए कोफैक्टर निकालो, उसको एक मैट्रिक्स में रखो और उसका ट्रांसपोज कर दो, वही होता है एडजॉइंट ऑफ ए। ठीक है, अब आप देखो ए, अगर हम, हम अगर हम निकालते हैं एलिमेंट ए आई जे के करस्पॉन्डिंग, अगर हम कोफैक्टर निकालते हैं सी आई जे, ए आई जे के करस्पॉन्डिंग अगर हम कोफैक्टर निकालते हैं, उसको हम किससे डिनोट करेंगे, सी आई जे से। क्या होना चाहिए, सफिक्स सेम होना चाहिए। क्या चीज़ होना चाहिए हमारे पास, सफिक्स सेम होना चाहिए। तो इस सी आई जे का फॉर्मूला हम लिखेंगे माइनस वन की power I plus J M I J. क्या होगा, माइनस वन की power I plus J M I J. तो आप देखो कोफैक्टर क्या है, कोफैक्टर माइनर के इक्वल होगा, लेकिन बस माइनस वन के पावर अगर हम समथिंग कर दें तो कोफैक्टर कुछ और नहीं होता, माइनर ही होता है, इसलिए हमने माइनर निकाल निकाल कर लिख रहा है। ठीक है, हमने यही कर रहे हैं। लेकिन ये प्लस माइनस हमने क्यों किया, इसके चलते हमने प्लस माइनस कर दिया और अब सिर्फ माइनर लिख रहे हैं, इससे हमारे गलती गलती होने के चांसेस कम रहेंगे। ठीक है, तो आप देखो माइनस वन की पावर क्या हो सकता है, माइनस वन की पावर जो भी हो, इवन रहोगे रखोगे आप तो वन आएगा, और माइनस वन की पावर ऑड रख दोगे, ये ऑड है तो माइनस वन आ जाएगा, मतलब माइनस और प्लस ऐसा समझ लो। ठीक है, मतलब इस सफिक्स का सम, इस सफिक्स का सम अगर इवन होता है तो वन प्लस आएगा, ऐसा समझो आप कि अगर इस सफिक्स का सम, इस सफिक्स का सम अगर इन सफिक्स का सम अगर इवन हुआ तो प्लस आएगा, और अगर ऑड हुआ तो माइनस आएगा। तो वही हमने यहाँ पे करा है। जैसे आप ए वन वन के करस्पॉन्डिंग आपको फैक्टर निकालने लगोगे सी वन वन, तो आप देखो इनका सफिक्स का सम करो, one plus one two, two even है, इवन है तो प्लस आया। फिर ए वन टू के corresponding C one two, one plus two three, three odd है माइनस आया, हो गया ना। बस यहाँ पे यही करना है। ठीक है, अब आप माइनर निकाल के लिखो। अब देखो हम इसके करस्पॉन्डिंग माइनर कैसे निकालेंगे, तो आप क्या करो, इसके सामने वाला रो, इसके सामने वाला रो और इसके सामने वाला कॉलम को डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटरमिनेंट। तो वन इंटू वन वन, बीच में minus, minus two into minus two four हो जाएगा, one minus four minus three, यहाँ पे लिख दो माइनस थ्री। ठीक है, नेक्स्ट इसके करस्पॉन्डिंग माइनर निकालो, तो क्या करो आप इसके सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटरमिनेंट, तो टू इंटू वन टू, बीच में minus, two into minus two minus four, तो ये हो जाएगा टू, ये माइनस और ये माइनस प्लस, तो टू प्लस फोर सिक्स, यहाँ पे सिक्स लिख दो। अब आप इसके करस्पॉन्डिंग माइनर निकाल दो, इसके सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटरमिनेंट, तो two into two minus four, बीच में minus, two into minus two, ये हो गया माइनस सिक्स, यहाँ पे लिख दो माइनस सिक्स। ठीक है, फिर नेक्स्ट इसके करस्पॉन्डिंग माइनर, इसके करस्पॉन्डिंग माइनर के लिए क्या करो, इसके सामने वाला रो और कॉलम, इसके सामने वाला रो, ठीक है, इसके सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटरमिनेंट, तो minus two into one minus two और बीच में minus, minus two into minus two four, ये हो गया माइनस सिक्स, माइनस सिक्स ही हो गया ना, हाँ बिल्कुल माइनस सिक्स लिख दो। नेक्स्ट आप इसके करस्पॉन्डिंग माइनस निकालो तो इसके सामने वाला रो और इसके सामने वाला कॉलम, ये वाला कॉलम, ये वाला चीज हटाओगे ना तो क्या होगा, one into minus one minus one और two into minus two minus four, minus four और माइनस बीच में पहले से होगा तो ये हो जाएगा माइनस वन, ये माइनस और ये minus plus, four minus one three, यहाँ पे लिख दो थ्री, ठीक है। फिर नेक्स्ट इसके कॉरस्पॉन्डिंग माइनस, तो इसके सामने वाला रो और इसके सामने वाला कॉलम को आपने डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटरमिनेंट, तो minus two into minus one two, बीच में minus two into minus two minus four, ये हो जाएगा टू, ये माइनस और ये माइनस प्लस, तो टू फोर फोर हो जाएगा, दैट इज सिक्स हो जाएगा, टू मतलब टू प्लस फोर हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। अब इसके, अब हम इसके करस्पॉन्डिंग माइनस, तो इसके सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटरमिनेंट। अब देख लो minus two into minus two four, बीच में माइनस और one into minus two minus two, ये हो जाएगा फोर, ये माइनस और ये minus plus two, four plus two six, यहाँ पे लिख दो सिक्स। फिर नेक्स्ट इसके करस्पॉन्डिंग माइनस, तो इसके सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट करो, minus one into minus two minus one into minus two two, बीच में minus two into minus two minus four, ये हो जाएगा टू, ये माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा, तो टू प्लस फोर सिक्स, यहाँ लिख दो सिक्स। अब इसके करस्पॉन्डिंग माइनस, तो इसके सामने वाला रो और इसके सामने वाला कॉलम को डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटरमिनेंट, तो one into minus one minus one और two into minus two minus four, ये हो जाएगा माइनस वन, ये माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा, तो minus one plus four three हो जाएगा, यहाँ पे थ्री लिख दो, ठीक है। आप इसको एक बार अच्छे से लिख लो, minus three minus six minus six, ये माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा, six three minus six six minus six three, और इस पूरे पर ट्रांसपोज, ठीक है। यहाँ तक तो आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। आप इसका ट्रांसपोज करो, तो ट्रांस किसी भी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज कैसे करते हैं, तो आप ट्रांसपोज कर, करने का मतलब होता है या आप उसके मैट इस क्या करो कि इसके रो या कॉलम, रो और कॉलम को इंटरचेंज कर दो। कहने का मतलब है या तो आप रो को कॉलम में इंटरचेंज कर दो, मतलब ये रो है ना, इसको ऐसे कॉलम में कर दो, या फिर कॉलम को रो में कर दो। तो हम यहाँ पे फिलहाल रो को कॉलम में कर दो, ये रो है इसको हम ऐसा कर देंगे। अब देखो ये ऐसे है, हम इसको ऐसे कर देंगे, ठीक है। अब देखो ये ऐसे, इसको हमने ऐसे कर दिया, कैसे करना है ऐसे, ठीक है। अब देखो ऐसे लंबा था ना, इसको मैं इसको ऐसे चौड़ा था, इसको लंबा कर दिया, ठीक है। ये हो गया six three minus six six minus six three, ये हो गया एडजॉइंट ऑफ ए। अब पहला तो हमने काम कर लिया कि hence find the adjoint of the matrix A and hence show that, हमें इसका एडजॉइंट निकालना था, निकाल दिया। अब हमको ये चीज़ दिखा प्रूव करना है, तो हम ना एल एच एस ले लेते हैं। हम क्या करेंगे, इन दोनों को अलग अलग सॉल्व करेंगे, दिखा देंगे कि दोनों अलग अलग नहीं है, एक ही है, ठीक है। तो now L H S A into adjoint of A, A क्या है, ए ये है minus one two two minus two one minus two minus two minus two one, और एडजॉइंट ऑफ ए ये है minus three minus six minus six six three minus six six minus six, और ये हो गया थ्री, ठीक है। अब आप मल्टीप्लाई करो दोनों को, दोनों को मल्टीप्लाई कैसे करें, दोनों मैट्रिक्स है ना, कैसे मल्टीप्लाई करते हैं दो मैट्रिक्स को, तो इसके रो को इसके कॉलम से करते हैं, लेकिन भैया कैसे करते हैं रो को, तो आप देखो ये रो है, ये कॉलम है, मान लेते हैं ये इसका रो है, ये इसका कॉलम है, ठीक है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, कैसे करते हैं, तो आप देखो इसके रो में तीन एलिमेंट्स, इसके कॉलम में भी तीन एलिमेंट्स है, दोनों हमेशा सेम होगा, ऐसा होता ही है। अगर ये चीज़ नहीं होता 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 तो हम बोलते हैं इनका प्रोडक्ट एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है, इसलिए वो हमेशा सेम होता है। आप क्या करो, रो के फर्स्ट एलिमेंट को कॉलम के फर्स्ट एलिमेंट से, रो के सेकंड एलिमेंट को कॉलम के सेकंड एलिमेंट से, रो के थर्ड एलिमेंट को कॉलम के थर्ड एलिमेंट से आप मल्टीप्लाई करना होता है, और फिर ऐड कर दो लास्ट में। तो बेसिकली आप मल्टीप्लाई करते जाओ, ऐड करते जाओ, ठीक है। तो आप देखो ऐसे करेंगे, minus one into minus three three, minus two into minus six, अब देखो two into minus two into minus six twelve, minus two into minus six twelve, क्या बना twelve plus twelve twenty four, और twenty four plus three twenty seven. फिर नेक्स्ट अब अभी इस वाले रो को इससे, और ये जो रिजल्टेंट का ऑर्डर होगा ना वो थ्री क्रॉस थ्री होगा, तो आप हमेशा रिजल्टेंट का ऑर्डर लिख लेना, उससे थोड़ा सा आसानी होती है हमें सॉल्व करने की। अब रिजल्टेंट का ऑर्डर कैसे लिखते हैं, आप देखो इस मैट्रिक्स का ऑर्डर है थ्री क्रॉस थ्री, ऑर्डर क्या होता है, फर्स्ट वाला नंबर ऑफ रोज को बताता है, सेकेंड वाला नंबर ऑफ कॉलम को बताता है। इसमें भी थ्री क्रॉस थ्री, तो जो सेम साइड में जैसे ये ये और ये आप ऐसा समझोगे कैंसिल हो गया, और जो बच गया वो उसका ऑर्डर हो गया रिजल्टेंट, ठीक है।
अब इस वाले रो को इस कॉलम से, अब देखो minus one into six minus six minus two into minus sorry minus two into three minus six और minus two into minus six plus twelve. अब देख लो जीरो हो गया, minus six minus six minus twelve और प्लस ट्वेल्व जीरो। फिर इसी तरह से आप इसको करो, अब देखो minus one into six minus six minus two into minus six twelve और minus two into three minus six zero होगा। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से two into minus three minus six one into minus six minus six और minus two into minus six twelve zero हो गया। आप देख लो minus six minus six minus twelve और प्लस ट्वेल्व जीरो। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से, तो two into six twelve one into three three और minus two into minus six twelve, twelve plus twelve twenty four और twenty four plus three twenty seven, यहाँ पर जीरो आएगा। अब देखो two into six twelve, twelve minus six six बचेगा और फिर minus six minus two into three minus six. अब देखो two into six twelve one into minus six minus six और minus two into three minus six. अब देख लो जीरो है, ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व जीरो। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से, यहाँ पे सारा रफ वर्क है, ठीक है, इस वाले रो को इस कॉलम से, तो two into minus three minus six minus two into minus six twelve और one into minus six minus six minus six minus six minus twelve और प्लस ट्वेल्व जीरो। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से, two into six twelve minus two into three minus six और one into minus six minus six twelve minus twelve zero. फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से, two into six twelve minus two into minus six twelve और one into three three twelve plus twelve twenty four और twenty four plus three twenty seven. ये हो गया एल एच एस। तो आप इसको रिलेशन नंबर वन नाम दे दो and R H S which is equal to determinant of A और I three. तो आप देखो यहाँ पे डिटर्मिनेंट ऑफ ए क्या होगा, minus one two two minus two one minus two minus two minus two one, ठीक है। आप देखो ये कौन सा एलिमेंट है, ये आपका ए वन वन। आप इन दोनों का सफिक्स का सम करो, one plus one two, two even है तो यहाँ पे प्लस और फिर अल्टरनेटिव प्लस माइनस प्लस, ठीक है।
तो आप ये लो plus of minus one, minus one लिया, माइनस वन के सामने वाला रो और कॉलम डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटर्मिनेंट। तो वन इंटू वन वन, बीच में माइनस और minus two into minus two four हो जाएगा, तो ये हो गया फोर। फिर माइनस ऑफ माइनस टू, आप देखो माइनस टू लिया तो माइनस टू के सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटर्मिनेंट। तो देखो टू आप मल्टीप्लाई करो, टू इंटू वन टू, बीच में minus two into minus two minus four, ठीक है। फिर माइनस टू, माइनस टू लिया, इस माइनस टू के सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटर्मिनेंट। तो two into minus two minus four, बीच में माइनस और टू इंटू वन टू, ठीक है। Minus one, one minus four minus three. अब देखो ये माइनस और ये माइनस प्लस हो गया टू, और ये माइनस और ये माइनस प्लस हो गया तो two plus four minus two minus four minus two minus six. अब देखो ये माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा और minus one into minus three three, ये हो जाएगा फोर प्लस टू सिक्स और सिक्स इंटू टू ट्वेल्व और minus six into minus two twelve. अब देखो twelve plus twelve twenty four और twenty four plus three twenty seven, तो determinant of A twenty seven है और identity one zero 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 one zero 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 one. अब देखो ये स्केलर आप इसको अंदर मल्टीप्लाई करो तो जब ये मैट्रिक्स के अंदर मल्टीप्लाई कैसे होता है स्केलर, ये हर एलिमेंट के साथ करना होता है, तो इसको किसी के साथ भी कर लो, बस वन के साथ ट्वेंटी सेवन हो जाएगा और बाकी तो सारा जीरो है तो उसके साथ जीरो ही हो जाएगा, तो ये कुछ हो जाएगा। इसको रिलेशन नंबर वन नाम दे दो। तो फ्रॉम दस from one and two we get, sorry we have, क्या हो जाएगा ए एडजॉइंट ऑफ ए। आप देखो ना इन दोनों का, इन दोनों का आर एच एस बराबर, तो ये दोनों भी इक्वल होंगे, तो ये हो जाएगा A adjoint of A determinant of I three, ठीक है। तो हमारा प्रूफ हो गया, हेंस प्रूफ। तो आप देखो एक बार, Next question number thirty nine है, if A equal to this, find A inverse and show that A inverse equal to one by two A square minus three I. ठीक है, तो अब देखो हमको क्या करना है, पहले ए इनवर्स निकालना है, तो पहले हम ए इनवर्स निकालते हैं, बाद में उस पर बात करते हैं। ठीक है, तो अब देखो ए को पहले लिख लो, ए क्या है, zero one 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 zero one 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 zero. अब देखो आपको ए इनवर्स निकालना है, तो ए इनवर्स निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, adjoint of A upon determinant of A. तो अब देखो अगर आपको ए इनवर्स निकालना है तो हमको क्या निकालना होगा, दो चीजें निकालनी होगी, पहला एडजॉइंट और दूसरा डिटर्मिनेंट। ठीक है, तो हम पहले डिटर्मिनेंट निकालते हैं, zero one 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 zero one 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 zero. ठीक है, तो अब देखो ये कौन सा एलिमेंट, अब देखो ये एलिमेंट है ए वन वन, तो आप इन दोनों का सम, सफिक्स का सम करो, one plus one two, two even है, तो यहाँ पे प्लस और फिर अल्टरनेटिव, प्लस माइनस प्लस, तो प्लस जीरो, ठीक है, जीरो लिया, जीरो के सामने वाला रो, सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटरमिनेंट, तो जीरो इंटू जीरो जीरो, बीच में minus one into one one. ठीक है, फिर माइनस वन, इस माइनस वन को लिया तो इसके सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट करो, वन इंटू जीरो जीरो, बीच में minus one into one one. ठीक है, फिर प्लस वन, प्लस वन लो और इसके सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो, one one into one one, बीच में minus one into zero zero. ठीक है, ये चीज़ हो जाएगा। अब देखो जीरो इंटू समथिंग जीरो ही होता है, ये हो जाएगा माइनस वन। अब देख लो ये माइनस वन होगा और ये वन होगा, तो ये हो गया minus one into minus one one और वन इंटू वन वन, ये हो गया टू। तो आप देखो डिटर्मिनेंट ऑफ ए तो टू आ गया। अब नेक्स्ट हमको एडजॉइंट निकालना है, तो एडजॉइंट के लिए आपको क्या करना होता है, अगर आपको एडजॉइंट निकालना तो एक मैट्रिक्स बनाओ, इसके ऊपर ट्रांसपोज लगा दो। ठीक है, और फिर प्लस माइनस लिखो, स्टार्टिंग हमें प्लस से करना है, plus minus plus minus alternative, फिर हमें स्टार्टिंग प्लस से करना है, फिर अल्टरनेटिव जाना है, प्लस माइनस लिखना है अल्टरनेटिव वे में, स्टार्टिंग प्लस से करना है।
तो plus minus plus minus plus minus plus minus plus, यहाँ तक कर लिए। अब आपको क्या करना है, इसका माइनर निकालना है यहाँ लिखना है, इसका माइनर निकालना है यहाँ लिखना है, इसका माइनर निकालना है यहाँ लिखना है। क्यों करना है, हम ऐसा माइनर निकाल निकाल के क्यों लिखेंगे? तो आप देखो डेफिनेशन देखो एडजॉइंट ऑफ ए की। एडजॉइंट ऑफ ए की डेफिनेशन क्या होती है कि ए मैट्रिक्स है, इस के सारे एलिमेंट्स के कोफैक्टर निकालो, ए के सारे एलिमेंट्स के कोफैक्टर निकालो, उसको एक मैट्रिक्स में रख दो और उसका ट्रांसपोज कर दो। तो ए के सारे कोफैक्टर, सी निकाला, सी से डिनोट करते कोफैक्टर को, हर एलिमेंट के लिए निकालना था तो हमने आर्बिट्रेरी नाम दे दिया आई जे, ठीक है। उसको एक मैट्रिक्स में रखा, उसका ट्रांसपोज कर दिया, तो यही हो गया एडजॉइंट ऑफ ए, ठीक है। और आपको पता है कि ए आई जे के मतलब मान लेते हैं कोई सा भी एलिमेंट ए आई जे के अगर कॉरस्पॉन्डिंग कोफैक्टर निकालते हैं तो उसको डिनोट करते हैं सी आई जे से। मतलब कोई इस एलिमेंट के कॉरस्पॉन्डिंग निकालना है तो जिस एलिमेंट के कॉरस्पॉन्डिंग निकालना उसका सफिक्स यहाँ पे लगा दो, हो गया कोफैक्टर उस एलिमेंट के कॉरस्पॉन्डिंग। इसका फॉर्मूला भी होता है माइनस वन की पावर आई प्लस जे, लेकिन हम फॉर्मूला पे नहीं जाएंगे, एम आई जे। ये सिर्फ मैंने आपको बताने के लिए बता कि हम यहाँ पे जो कर रहे हैं वो कुछ अलग नहीं कर रहे हैं, बस इसी को थोड़ा सा इस तरीके से कर रहे हैं, ठीक है। तो आप मत समझना कि हम कुछ अलग कर रहे हैं। तो आप देखो हम भी यहाँ पे माइनर निकाल रहे, इसका माइनर निकाल के यहाँ लिख लो, यही मैंने बोला ना। तो आप देखो ना कोफैक्टर का क्या होता है फॉर्मूला, माइनस वन की पावर समथिंग और माइनर, मतलब कोफैक्टर कुछ और नहीं होता बल्कि माइनर ही तो होता है। और आप देखो हमने इसका भी काम करके रखा है, ये जो प्लस माइनस है ना इसी के लिए करा है हमने। कैसे करा तो आप देख लो, आई प्लस जे मतलब इन, इन इसका सफिक्स का सम माइनस वन की पावर है ना, तो माइनस वन की पावर इवन वन आता है, मतलब दैट is आप माइनस भी बोल सॉरी प्लस भी बोल सकते हो, और माइनस वन की पावर आप ऑड करो तो माइनस वन आता है, तो उसको माइनस भी बोल सकते हो, क्या ही फर्क पड़ता है। आप माइनस से मल्टीप्लाई करो या फिर माइनस वन से मल्टीप्लाई करो, कभी कोई चेंज होता है नहीं, सेम चेंजेस होते हैं। तो आप देख लो, तो माइनस वन के पावर क्या होगा, या तो प्लस आएगा या तो माइनस। तो हमने आप देखो ये ए वन है ना, तो आप इनका corresponding C one one suffix का सम करो, one plus one two, two even है तो प्लस लिख दिया, और फिर इसी तरह से बगल में देखो ए वन टू सम करो, one plus two three, odd है तो माइनस लिख दिया, ठीक है। अब हमको इसके कॉरस्पॉन्डिंग माइनर निकालना है, यहाँ लिखना, निकालो। आप इसके कॉरस्पॉन्डिंग माइनर निकालो, कैसे निकालोगे, तो इसके सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो, जो बचा उसको डिटरमिनेंट, तो जीरो इंटू जीरो जीरो बीच में minus one into one one, क्या हो गया माइनस वन, यहाँ पे लिख दो माइनस वन। फिर नेक्स्ट इस, इस एलिमेंट के कॉरस्पॉन्डिंग माइनस, इसके सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटरमिनेंट, तो वन इंटू जीरो जीरो बीच में minus one into one one, ये हो गया zero minus one minus one.
ठीक है। फिर नेक्स्ट इसके करस्पॉन्डिंग माइनर, तो इसके सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो, जो बचा उसका तो वन इंटू वन वन, बीच में minus one into zero zero, तो वन माइनस जीरो वन हो जाएगा, लिख दो वन, ठीक है। फिर नेक्स्ट इसके करस्पॉन्डिंग माइनर, तो इसके सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटरमिनेंट, तो वन इंटू जीरो जीरो, बीच में minus one into one one, ये हो गया माइनस वन, तो यहाँ पे लिख दो माइनस वन, ठीक है। फिर नेक्स्ट इसके करस्पॉन्डिंग माइनर, तो इसके सामने वाला रो और इसके सामने वाला कॉलम डिलीट कर दो, तो अब देख लो, अब देखो इसके सामने वाला ये वाला डिलीट हो जाएगा, तो जीरो इंटू जीरो जीरो, बीच में minus one into one one, ये हो गया माइनस वन, यहाँ पे लिख दो माइनस वन। फिर नेक्स्ट इसके करस्पॉन्डिंग माइनस, तो इसके सामने वाला रो देखो इस यहाँ पे ठीक करा ना, जीरो इंटू जीरो जीरो, बीच में minus one into one one minus one, ठीक है। अब नेक्स्ट इसके सामने वाला रो, इसका माइनर चाहिए हमें, तो इसके सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटर्मिनेंट, तो जीरो इंटू वन जीरो, बीच में minus zero into one zero, बीच में minus one into one one, ये हो गया माइनस वन, यहाँ पे लिख दो माइनस वन, ठीक है। फिर नेक्स्ट इस एलिमेंट के करस्पॉन्डिंग माइनर, तो इसके करस्पॉन्डिंग माइनर निकालो, तो इसके सामने वाला रो और कॉलम को डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटरमिनेंट, तो वन इंटू वन वन, बीच में minus zero into one zero, तो वन माइनस जीरो वन हो जाएगा। फिर इसके करस्पॉन्डिंग माइनस, इसके सामने वाला रो और कॉलम दोनों डिलीट कर दो और जो बचा उसका डिटरमिनेंट, तो जीरो इंटू वन जीरो, बीच में minus one into one one, zero minus one minus one, ठीक है। आप इसके करस्पॉन्डिंग माइनर निकालो, तो इसके सामने वाला रो और इसके सामने वाला कॉलम हटा दो और जो बचा उसका डिटरमिनेंट, तो जीरो इंटू जीरो जीरो, बीच में minus one into one one, ये हो जाएगा माइनस वन, यहाँ लिख दो माइनस वन, ठीक है। आप इसको एक बार अच्छे से लिख लो, तो माइनस वन, ये माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा वन वन, ये माइनस और ये minus plus one minus one, ये माइनस और ये माइनस प्लस वन हो जाएगा वन, ये माइनस और ये माइनस प्लस।
तो अब देखो एक बार एडजॉइंट ऑफ ए आ गया, अभी रुकिए, अभी अब इसका ट्रांसपोज करना बचा हुआ है, ठीक है। अब देखो ट्रांसपोज नहीं करा हमने, इसको एक बार अच्छे से यहाँ लिख लिया, तो that is adjoint of A. अब आप इसका ट्रांसपोज कर दो, तो किसी भी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज कैसे करते हैं, हम क्या करते हैं, या तो रो को कॉलम में इंटरचेंज करते हैं या फिर कॉलम को रो में इंटरचेंज करते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये रो है इसको कॉलम में ऐसे लिख देंगे, ठीक है। मतलब ट्रांसपोज का मतलब है रो कॉलम को हम इंटरचेंज करते हैं, ठीक है। तो फिलहाल आप क्या करो, इस रो को ऐसे लिख दो तो इंटरचेंज हो जाएगा। फिर आप कॉलम से भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये रो है, इसको ऐसे चिपका दो, माइनस वन वन वन, ये है, इसको ऐसे वन माइनस वन वन, ये ऐसे, ये ऐसे वन वन माइनस वन, ये हो गया एडजॉइंट ऑफ ए। देयरफॉर हमको चाहिए A inverse. A inverse A, A inverse होता है adjoint of A upon determinant of A. Adjoint of A ये रहा और डिटर्मिनेंट ऑफ ए टू रहा, माइनस वन वन। अब देखो ये रो इसको ऐसे कॉलम में, तो वो तो कर दिया ना हमने, एडजॉइंट लिखो सीधा, ठीक है। ये हो गया ए इनवर्स। ए इनवर्स का फॉर्मूला होता है adjoint of A upon determinant of A. मुझे लगा कि मैंने ट्रांसपोज नहीं करा, कर दिया। अब देखो ये है एडजॉइंट ऑफ ए, यहाँ लिख दिया, और डिटर्मिनेंट ऑफ ए कैलकुलेट करके वन बाई टू लाया था, तो फॉर्मूला ये होता है, तो हमने वन बाई टू लगा दिया, ठीक है। तो अब देखो ये आ गया ए इनवर्स, ये हो गया ए इनवर्स। अब हमको ये चीज़ बस प्रूफ करना, तो अब देखो ए इनवर्स आ गया, इसी को रिलेशन नंबर वन नाम दे दो और ये चीज़ प्रूफ कर दो कि ए इनवर्स के इक्वल है, ये तो प्रूफ हो जाएगा। तो हमको उसके लिए ए स्क्वायर निकालना होगा। ए स्क्वायर, ए स्क्वायर कैसे निकालेंगे, तो ए इंटू ए, और ए है zero one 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 zero one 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 zero, ये ए है, इसी को वापस से लिख दो zero one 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 zero one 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 zero, ठीक है। अब देखो इन दोनों मैट्रिक्स को आपको मल्टीप्लाई करना है, तो दो मैट्रिक्स को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, रो को कॉलम के साथ करते हैं, इसके रो को इसके कॉलम के साथ करते हैं।
यही करते हैं ना। लेकिन कैसे करते हैं भैया, इसके वाले रो को ही इस, इसके कॉलम से कैसे करते हैं? देखो ये पकड़ो इसका एक रो, यहाँ से एक कॉलम, ठीक है, और ये जितने पॉसिबल केसेस हो सकते हैं हम सबसे करते हैं, ठीक है, मतलब बनाते हैं। तो आप देखो इसके रो में कितने एलिमेंट, तीन एलिमेंट, इसके कॉलम में कितने एलिमेंट, तीन एलिमेंट। तो रो के फर्स्ट एलिमेंट को कॉलम के फर्स्ट एलिमेंट से, रो के सेकंड एलिमेंट को कॉलम के सेकंड एलिमेंट से, और रो के थर्ड एलिमेंट को कॉलम के थर्ड एलिमेंट, और फिर सारे को ऐड कर दो। तो हम क्या करेंगे, इससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ऐड करेंगे इससे, फिर बीच में, और इसको इससे मल्टीप्लाई, ठीक है। तो अब देखो हम कैसे करेंगे। तो अब देखो हम करते हैं इस वाले रो को इस कॉलम से। अब देखो zero into one, sorry zero into zero zero, one into one one, one into one one, तो वन प्लस वन टू, यहाँ पे लिख दो टू। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से zero into one zero, one into zero zero, और वन इंटू वन वन, तो ये हो जाएगा वन, यहाँ पे लिख दो वन। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से zero into one zero, one into one one, और वन इंटू ज़ीरो ज़ीरो, फिर से वन आएगा, यहाँ पे लिखो वन। तो ये आप देखना कैलकुलेट करना, ये चीज़ बनेगा। फिलहाल मैं कर देता हूँ, चलो यहाँ तक करा ना, अब यहाँ पे करो इसके लिए। तो इस अब देखो इसका ऑर्डर थ्री क्रॉस थ्री है, इसका ऑर्डर थ्री क्रॉस थ्री, तो मैंने क्या बताया सेम साइड वाले को कैंसिल कर दो, जो बचा उसका रिजल्टेंट तो थ्री, मतलब रिजल्टेंट का ऑर्डर थ्री क्रॉस थ्री आने वाला है। और वो चीज़ ऑब्वियस बात। अब अब इस, इस वाले रो को इस कॉलम से one into zero zero, zero into one zero, और वन इंटू वन वन, तो वन हो गया ना। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से, अब देखो one into one one, zero into zero zero हो गया, वो तो मेरे कुछ दिक्कत है नहीं, वन इंटू वन वन तो टू हो गया। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से one into one one, zero into one zero, one into zero zero, one हो गया सिर्फ, ठीक है। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से देखो one into zero zero, one into one one one, और फिर जीरो इंटू वन खत्म जीरो। फिर इस वाले रो को इस कॉलम से अब one into one one, one into zero zero, और जीरो इंटू वन वन खत्म, वन हो गया। फिर नेक्स्ट इस वाले रो को इस कॉलम से अब देखो वन इंटू वन वन, फिर वन इंटू वन वन, और जीरो इंटू जीरो जीरो, तो ये वन प्लस वन टू, और टू प्लस जीरो टू, यहाँ पे लिख दो टू, ये हो गया ए स्क्वायर।
आप देखो आपने ए स्क्वायर निकाल लिया, आपको बस ये चीज़ निकालना है, ठीक है। तो again one upon two A square minus three I which is equal to one by two A square, A square है two one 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 two one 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 two, ठीक है, बीच माइनस थ्री आई, आई है वन जीरो जीरो। अब देखो ऑर्डर थ्री होगा ना आई का, क्योंकि ए इनवर्स का ही ऑर्डर थ्री है, तो इसलिए मतलब ए का ही ऑर्डर जो है ना वही आई का भी होता है, ठीक है। तो ए का ऑर्डर थ्री है इसलिए आई इनवर्स का भी ऑर्डर क्या हो जाएगा, अगर गिवन नहीं है तो थ्री हो जाएगा। अब आप देखो पहले क्या करो, वन बाई टू बाहर ही रहने दो, ये हो जाएगा two one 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 two one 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 two, ठीक है। अब इस थ्री को अंदर मल्टीप्लाई कर लो, तो आपको पता है अगर हम मैट्रिक्स के अंदर मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या करते हैं, हर एलिमेंट से मल्टीप्लाई करते हैं मैट्रिक्स। तो आप करो, देखो थ्री को वन के साथ करोगे थ्री, थ्री को जीरो के साथ जीरो, थ्री को जीरो के साथ जीरो, थ्री को जीरो के साथ जीरो, थ्री को वन के साथ थ्री, थ्री को जीरो के साथ जीरो, थ्री को जीरो के साथ जीरो, जीरो के साथ जीरो और वन के साथ थ्री, ठीक है। आप इन दोनों को माइनस कर दो वन बाई टू, तो दो मैट्रिक्स को सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, तो उनके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को सब्ट्रैक्ट करते हैं। अब देखो two minus three minus one, one minus zero one, one minus zero one, फिर one minus zero one, two minus three minus one, one minus zero one, फिर one minus zero one, one minus zero one, two minus three minus one, ठीक है। तो ये ये हो गया। तो इसको हम रिलेशन नंबर टू नाम दे दो, ठीक है। इसको रिलेशन नंबर टू नाम दे दिया हमने। तो यहाँ लिख सकते हो आप दस from one and two we have, क्या होगा, आप देख लो ना दोनों बराबर है, अगर दोनों का आर एच एस सेम है तो क्या होगा, एल एच एस भी सेम होगा, मतलब ये और ये बराबर होगा। ये है A inverse which is equal to one by two A square minus three I. हमको यही प्रूफ करना था, तो हेंस प्रूफ्ड। आप देख लो, आपको यही प्रूफ करना था, तो हो गया हमारा प्रूफ। आप देखो एक बार।